तो आज फिर एक और ग्रैंड लीग का शानदार मैच मैं आप लोगों के सामने लाया हूं, जो कि है फाइनल मैच पामिर और मेवंड के बीच में। दोस्तों ये अफगानिस्तान की ODD सीरीज चल रही थी, जिसमें दोस्तों टोटल चार टीमों थी, जिसमें दो टीम टॉप करी है और अब ये फाइनल मैच खेल रही है। इस सीरीज का आखिरी मैच, इस सीरीज के ऑलरेडी काफ़ी सारे मैचेस खेले जा चुके हैं। दोनों टीमों ने अपने छः छः मैचेस भी कंप्लीट करे हैं। दोस्तों इन सारी डिटेल आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और अगर आप इस मैच में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हो तो ये वीडियो पूरा देख लेना, क्योंकि इस वीडियो में आपके काफ़ी सारे डाउट क्लियर होने वाले हैं। प्लस कौन कौन से प्लेयर दोस्तों दोनों टीमों से इंपॉर्टेंट रहने वाले वो आपको पता पड़ेगा। साथ ही साथ दोस्तों क्या आप ग्रैंड लीग के हिसाब से इंपॉर्टेंट चीज़ यूज़ कर सकते हो, डिफरेंशियल प्लेयर चूज कर सकते हो, वो सब कुछ आपको इस वीडियो में पता पड़ने वाला है। वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, क्योंकि ये जो वीडियो रहने वाला है काफ़ी ज़्यादा शानदार रहने वाला है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो ग्रैंड लीग में इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं। दोस्तों वीडियो आप देख लोगे तो आपके पास एक हाई कॉन्फिडेंस आएगा और आप इस मैच में अच्छे से इन्वेस्ट करके अच्छा खासा विन कर सकते हो। दोस्तों तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है। सबसे पहले आपको दोनों टीमों का फॉर्म दिखा दूँ दोस्तों, तो पामिर ने अपना लास्ट मैच हारा है और वही दोस्तों मेवेंट की बात करूँ तो इन्होंने भी पाँच मैचों में केवल एक मैच ही हारा है दोस्तों। और लास्ट जो हेड टू हेड मैच खेला गया था दोस्तों, और लास्ट इस सीरीज का जो मैच खेला गया था वो इन दोनों टीमों के बीच में ही खेला गया था और इसी वेन्यू पे खेला गया था। वेन्यू की डिटेल आप देख लो, खोस्ट क्रिकेट स्टेडियम में मैच खेला जाने वाला है दोस्तों। इस वेन्यू की डिटेल बताएं तो दोस्तों बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक रहता है। लास्ट जो मैच इस वेन्यू पे खेला गया था दोनों तरफ से तीन तीन सौ स्कोर प्लस स्कोर बना था दोस्तों। स्पिनरों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है इस वेन्यू पे, सनी वेदर रहने वाला है, सो रेन के कोई चांसेस नहीं है। एवरेज स्कोर दोस्तों अभी तक पिछले पाँच ODD का दो सौ पैंसठ रन का निकला है। टोटल यहाँ पर छप्पन विकेट गिरे हैं, जिसमें से पेसर से निकाले इक्कीस विकेट और स्पिनरों ने पैंतीस विकेट निकाले, यानी कि स्पिनरों को काफ़ी ज़्यादा मदद मिलने वाली है। तो आप अपनी टीम में स्पिनर ले सकते हो। प्लस एक स्पिनर ऐसा है दोस्तों जिसने केवल छः मैचेस खेले हैं, केवल छः मैचेस खेले, लेकिन विकेट कितने सत्रह निकाले हैं। वो कौन सा प्लेयर है, उसका अपन क्या यूज़ कर सकते हैं ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग में, इस वीडियो में आपको क्लियर होने वाला है। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा दोस्तों। वेन्यू एनालिसिस की बात करें तो इस वेन्यू पे पिछले बारह मैचेस में क्या हुआ दोस्तों, पिछले बारह मैचेस में आठ पहले बैटिंग करने वाली टीम ने और सेकंड टीम में दोस्तों तीन ही मैच विन करा है। इसका रीज़न क्या है दोस्तों, इसका रीज़न ये है कि सेकंड इनिंग क्या होता है, विकेट थोड़ी स्लो हो जाती है और स्पिनरों को बहुत ज़्यादा मदद मिलने लग जाती है। आपको पता ही है कि सेकंड इनिंग में स्पिनर काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहते हैं, क्योंकि दोस्तों जो पिच रहती है उसमें क्रैक्स काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि प्लेयर्स इधर उधर रन दौड़ते हैं, तो इस कारण से क्रैक और ज़्यादा हो जाता है। तो सेकंड इनिंग में स्पिनर को और ज़्यादा टर्न मिलने लग जाता है, जिस कारण से यहाँ आपका रिकॉर्ड भी देख सकते हो, पहले इनिंग में बैटिंग करना फ़ायदेमंद रहता है और सेकंड इनिंग में स्पिनरों को मदद मिलती है, तो विकेट्स भी ज़्यादा गिरते हैं और विनिंग चांसेस भी फर्स्ट इनिंग वालों की ज़्यादा हो जाती है। यहाँ पर दोस्तों पिछले जो मैचेस खेले गए सबसे रिसेंट मैच दोनों टीमों के बीच में ही खेला गया था, जिनके बीच में फाइनल मैच खेला जाने वाला है। स्कोर 300 प्लस गया था, इसमें आप देख सकते हो पेसर्स को चार ही विकेट मिले थे जो कि फर्स्ट इनिंग में, और फर्स्ट इनिंग में पेसर्स को मदद मिलती है। ये चीज़ ध्यान रखना हमेशा, हर मैच के लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट रहती है। और सेकंड इनिंग में स्पिनरों को ज़्यादा मदद मिलती है, तो ये आप यहाँ पर देख ही सकते हो, पेसर्स ने केवल चार विकेट, स्पिनरों ने सात विकेट निकाले थे। सेकंड जो मैच खेला गया था इसमें फर्स्ट इनिंग में अच्छा स्कोर बना था और सेकंड इनिंग में कम स्कोर बना था। स्पिनरों को बारह विकेट मिले थे और पेसर्स को केवल पाँच विकेट मिले थे, ठीक है। और तीनों जो मैच गए हैं दोस्तों, तीनों मैचेस पहले बैटिंग करने वाली टीम ने विन करे हैं, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में देना है। तो फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है।
इसके अलावा इस मैच में भी अगर आप देखोगे दोस्तों तो पेसर्स ने थोड़ा सा छः विकेट निकाले थे और स्पिनरों को चार ही विकेट इस वेन्यू पे मिले थे दोस्तों। ओवरऑल ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, फर्स्ट इनिंग वाली टीम के आप फेवर में थोड़ा सा टीम झुका सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों पेसर्स को मदद कम मिलने वाली है, सो पेसर्स को कम, स्पिनरों को अपनी टीम में बढ़ा सकते हो आप इस मैच में। इसके अलावा ट्रैक जो रहने वाला है वो बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक रहता है, तो यहाँ पर आप बैट्समैनों को प्रेफर प्रीफर में टीम बना सकते हो अपनी। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक चीज़ क्लियर बता दूं, इस मैच में मैं पूरी अपनी 20 टीमों के साथ ग्रैंड लीग खेलने वाला हूं, सो आपको पहले से ही बता दूं। तो वीडियो अगर आप स्किप कर रहे हो तो वीडियो को स्किप मत करना, पूरा देख लेना, क्योंकि ये टीम ऑन जो रहेगी ग्रैंड लीग की वो मैं आपको नहीं बताऊंगा मेरी क्या टीम रहेगी, लेकिन आपको एक आइडिया ज़रूर दे दूंगा किस तरीके से आप यहाँ पर टीम क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, तो आप भी बीस टीमों के साथ इस मैच में ग्रैंड लीग ज़रूर खेलना है, क्योंकि ये मैच बहुत शानदार है, ग्रैंड लीग लगने के काफ़ी हाई चांस रहने वाले हैं। इस सीरीज़ में दोस्तों दोनों टीमों के बीच में दो हेड टू हेड खेले जा चुके हैं, जिसमें दोनों टीमों ने एक एक मैच को विन करा हुआ है। सबसे पहले अपन प्राइम लीजेंड्स की तरफ से प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। तो इनकी तरफ से सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले प्लेयर है रहमतुल्लाह शाह, जो कि इंटरनेशनल प्लेयर है, टीम के कैप्टन भी है। सेकंड पे है दोस्तों इंटरनेशनल प्लेयर मोहम्मद शहजाद, जो कि टीम के विकेट कीपर है। ये दोनों ने अभी तक इस सीरीज़ में काफ़ी ज़्यादा रन बनाए और हाईएस्ट रन गेटर हैं दोस्तों। इसके अलावा बॉलिंग में अगर आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा विकेट निकाले हैं जाकिर खान ने दोस्तों, इन्होंने इनकी ही मैं बात कर रहा था जिन्होंने छः मैचेस में सत्रह विकेट निकाले हैं। इसके अलावा सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर पे दोस्तों अब्दुल बाकी और यहाँ पर गुलबुद्दीन नाइब, इन दोनों ने नौ नौ विकेट इस सीरीज़ में निकाले हैं दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर इनके प्लेइंग इलेवन देखोगे तो आपको ओपन करते हुए मोहम्मद शहजाद दिखेंगे, जो कि इंटरनेशनल प्लेयर है। हजरतुल्लाह सजाई लास्ट मैच नहीं खेले थे, इस मैच में बैक करेंगे तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। रहमतुल्लाह शाह की बात करूँ तो लास्ट मैच में हंड्रेड लगा के आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट पिक है, अच्छे फॉर्म में भी है। शाहिदुल्लाह कमल अच्छे फॉर्म में है। शौकत जमान जीएल में ट्राई करना। गुलबुद्दीन नाइब काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहते हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं, इंपॉर्टेंट है। शराफुद्दीन अशरफ भी दोस्तों इस वेन्यू पर अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। फरीद अहमद है, सैयद सिराज है, जाकिर खान और अब्दुल बाकी, ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि दोनों स्पिनर है दोस्तों। इस वेन्यू पे बहुत ज़्यादा इफेक्टिव परफॉर्मेंस इनकी तरफ से रहती है। इनके क्या स्टेट्स रहने वाले हैं, फुल स्टेट्स आपको इस वीडियो में बताऊंगा, फुल के फुल सारे की सारी डिटेल आपको पता पड़ेगी। वीडियो को अगर आप देख रहे हो तो डेफिनेटली आपको एक हाई कॉन्फिडेंस आएगा इस मैच में खेलने के लिए। इसके अलावा बेंच में दोस्तों ये चार प्लेयर इनकी तरफ से बैठे हुए हैं, जिसमें लास्ट इसमें इन्होंने नए नए प्लेयरों को काफ़ी चांस दिया था, लेकिन इस मैच में दोस्तों फाइनल मैच है तो इनके मेन प्लेयर ही खेलते हुए आपको दिखेंगे। प्राइम लीजेंड की तरफ से स्क्वाड डिटेल देख लो। सबसे पहले अपन बात करेंगे दोस्तों इनकी तरफ से इनके विकेट कीपर मोहम्मद शहजाद के बारे में। थोड़ा सा दोस्तों ये मोटे रहते हैं विकेट कीपिंग, लेकिन फिर भी अच्छी कर लेते हैं। पिचहत्तर इनका हाई स्कोर रहा है सीरीज में, चालीस के औसत से स्कोरिंग करा है, छः मैचों में दो सौ चवालीस रन बना चुके हैं। ओवरऑल ODD में क्या स्टेट्स है और ओवरऑल इंटरनेशनल ओडीआई में क्या स्टेट्स है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो काफ़ी अच्छे प्लेयर है और कंसिस्टेंट रहते हैं दोस्तों, रन बना के जाते हैं, प्लस स्टंपिंग विकेट कीपिंग के एक्स्ट्रा पॉइंट दिलाते हैं। जजाई की बात करो दोस्तों, काफ़ी अटैकिंग प्लेयर में खेलते हैं और जब ये आए थे तो दोस्तों बहुत ही मतलब तगड़ी पारी इन्होंने खेली थी, आते से ही शतक भी मारी थी इन्होंने जब इनका डेब्यू मैच रहा था। और काफ़ी अच्छे हट्टे कट्टे प्लेयर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है, एक सौ अट्ठारह रन बनाए। एक और चीज़ आपको ध्यान रखना है, ये लास्ट इसमें नहीं थे तो इस मैच में आएंगे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। ग्रैंड लीग खेल रहे हो, दस टीम बना रहे हो तो दो टीमों में आप इनको, दो या एक टीमों में इनको ज़रूर कैप्टन अप बना के चलना दोस्तों।
इसके अलावा इनका ODD करियर देख सकते हो छब्बीस का औसत है और इंटरनेशनल में बाईस का इनका औसत रहा है। रहमत रहमत शाह की बात करूँ दोस्तों, इनकी परफॉर्मेंस देख लो। इस सीरीज़ में इन्होंने छः मैचेस खेलते हुए तीन सौ अट्ठावन रन बनाए, 89 का औसत है और 149 पे not out इनका बेस्ट रहा है। ODD में स्टेट्स काफ़ी ज़बरदस्त है और ओडीआई में भी काफ़ी सारे मैचेस खेल चुके हैं। काफ़ी सेफ और काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे इस मैच में। स्मॉल लीग में अच्छे कैप्टन ऑप्शन रहेंगे। शाहिदुल्लाह कमल की बात करूँ, left arm orthodox spin bowling करते हैं। बानवे इनका इस सीरीज़ में हाईएस्ट रहा, इकसठ का इनका औसत है और चार ही मैच खेले हैं, एक सौ पिचासी रन बनाए, एक विकेट भी इनको मिला है दोस्तों। अच्छे पिक रहेंगे, आप इनको लेके चल सकते हो small league point of view से। ग्रैंड लीग में भी जरूर ट्राई करना, कैप्टन भी बना सकते हो। शौकत जमान के दोस्तों इस वेन्यू पे मतलब इधर इतने कुछ खास स्टेट्स रहे नहीं, लेकिन एक पचास लगा चुके हैं सीरीज में, ध्यान रखना। जीएल में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में रिस्की पिक है। गुलबुद्दीन नायब दोस्तों काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, पहले ही अफगानिस्तान टीम की कैप्टनसी भी करते थे और इनका अभी स्टेट देखोगे सीरीज में छः मैचों में 150 रन है, 73 इनका बेस्ट रहा है दोस्तों, नौ विकेट इस सीरीज में निकाल चुके हैं, चार पे अड़तालीस इनका बेस्ट है इस सीरीज का स्टेट्स। ओवरऑल काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है, स्मॉल लीग में मस्ट have रहते हैं, ग्रैंड लीग में अच्छे कैप्टन ऑप्शन ये रहने वाले हैं। शराफुद्दीन अशरफ की बात करूँ दोस्तों, इनके स्टेट देखोगे तो left arm orthodox spin bowling करते हैं। इस वेन्यू पे अच्छी परफॉर्मेंस रहेगी, इनका हाईएस्ट विकेट इस सीरीज का दो रहा है दोस्तों, दो पे चौबीस, छः मैचेस खेले जिसमें इन्होंने छः विकेट निकाले, हाईएस्ट तिरपन रन भी रहा है। तो स्मॉल लीग में अच्छे सेफ पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग में आप इनको कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों फरीद अहमद की बात करूँ, लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं ये। सीरीज में चार मैचों में तीन विकेट निकाल चुके हैं। वेन्यू पे दोस्तों स्पिनरों को मदद है तो आप इनको इजीली ड्रॉप कर सकते हो, स्पिनरों को ले सकते हो अपनी टीमों में। ग्रैंड लीग में ज़रूर इनको ले सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग में रिस्की पिक रहने वाले हैं। सैयाद सिराज भी दोस्तों रिस्की पिक रहेंगे, चार मैचेस में तीन विकेट मिले हैं, दो पे चालीस इनका बेस्ट रहा है, लेफ्ट आर्म मीडियम है और इस वेन्यू पे स्पिनरों को मदद है तो इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में रिस्की है। जाकिर खान तो मस्ट है, सारी टीमों में लेके चलना, left arm sorry wrist spin bowling करते हैं दोस्तों और इनके स्टेट देख लो, छः पे बारह बेस्ट रहा है, छः मैचों में सत्रह विकेट निकाल चुके हैं। मस्ट have रहेंगे, ग्रैंड लीग खेल रहे हो, दस टीम बना रहे हो तो दस में से दोस्तों आप इनको कम से कम दो से तीन टीमों में कैप्टन ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। परफॉर्मेंस काफ़ी ज़बरदस्त है और अच्छे प्लेयर रहेंगे, स्मॉल लीग में मस्ट, ग्रैंड लीग में कैप्टन लायक प्लेयर हैं ये। अब्दुल बाकी के लेग ब्रेक बॉलिंग करते हैं दोस्तों, तीन मैचों में नौ विकेट है, चार इनका बेस्ट रहा है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट डिफरेंशियल पिक रहेंगे। ग्रैंड लीग में इनको एक ना एक टीम में कैप्टन जरूर ट्राई करना है, अगर दस टीम बना रहे हो एक टीम में आपके ये कैप्टन डेफिनेटली होने ही चाहिए। रियाज हसन की बात करूँ दोस्तों, इनकी परफॉर्मेंस इस तरीके से और ये प्लेयर शायद ही खेलते हो आपको दिखे। तो अब जो प्लेयर देख रहे हैं इनके स्टेट्स आप देख लीजिएगा, सीरीज परफॉर्मेंस और ओवरऑल ODD ओडीआई के परफॉर्मेंस देख सकते हो। मावंद डिफेंडर की तरफ से बात करेंगे, इनकी प्लेइंग इलेवन कुछ इस तरीके से रहेगी, जिसमें दोस्तों ओपन करेंगे बिलाल सिनवारी के साथ नूर अली जादरान। लास्ट में नूर अली जादरान ने शतक मारी है, तो ध्यान रखना दोस्तों। इस मैच में जीएल में कुछ टीमों में रिस्क ले सकते हो, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे small league point of view से। हज हजमतुल्लाह शाहिदी की बात करूँ, इस सीरीज़ के हाईएस्ट रन गेटर हैं दोस्तों और सेकंड पे है नासिर जमाल, ठीक है। नासिर जमाल लास्ट में से पचास मार के आ रहे हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। इनकी तरफ से हाईएस्ट विकेट टेकर हैं जी उर रहमान अकबर दोस्तों ये लास्ट मैच में नहीं खेले थे, लेकिन इस मैच में हाई चांस है कि आज आपको बैक करते दिखे, क्योंकि पिछले मैच में दोस्तों इतना ज़्यादा निर्णायक मैच नहीं था, इस कारण से टीम ने अपने नए नए प्लेयरों को काफ़ी मौका दिया था। तो इस मैच में ये जी उर रहमान आएंगे, लगभग चांसेस है कि ये आपको यमीन अहमद जाई की जगह पे चेंज होते हुए दिखेंगे। इसके अलावा दोस्तों लास्ट मैच में अहमदुल्ला अजमतुल्ला ओमरजाई भी नहीं खेले थे, इस मैच में इनके भी हाई चांस रहेंगे कि आपको आते हुए दिखेंगे दोस्तों। और यहाँ पर एन खारोटे ये भी काफ़ी अच्छे पिक रहने वाले हैं, इनको भी टीम में लेके चल सकते हो। लास्ट मैच में दोस्तों इन प्लेयरों को चांस दिया गया था, अब्दुल मलिक सॉरी वाफादार मोहम्मद खेले थे जिन्होंने दो विकेट निकाले थे, लेकिन मोस्ट इस मैच में आपको बेंच पे बैठे हुए दिखेंगे दोस्तों ये। इसके अलावा highest wicket taker Qais Ahmad है, लेकिन अभी शायद अवेलेबल नहीं है, पिछले दो तीन मैचेस ये नहीं खेले, इस कारण से बेंच पे रखा है, नहीं तो दोस्तों ये सीरीज़ के हाईएस्ट विकेट टेकरों में आते हैं, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। प्लेइंग इलेवन कुछ इस तरीके से यहाँ पर आप वीडियो में देख ही सकते हो। बिलाल शिनवारी ओपन करेंगे नूर अली जादरान के साथ, हजमतुल्ला शाहिदी मस्ट पिक रहेंगे, नासिर जमाल को भी ले सकते हो, बॉलिंग का भी एडवांटेज देते हैं। इकराम अली खान है, समीउल्ला शिनवारी काफ़ी अच्छे प्लेयर है दोस्तों, हयातुल्ला को जीएल में ट्राई करना। उमर जाई इस मैच में बैक करेंगे तो ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों में मस्ट पिक रहेंगे, इंपॉर्टेंट रहेंगे, कैप्टन लायक प्लेयर रहेंगे। खरेटो स्पिन बॉलर है तो ज़रूर ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग में एक टीम में कैप्टन। जी और रहमान इस मैच में बैक करेंगे तो इनको ज़रूर आपको कैप्टन ट्राई करना है दोस्तों। इसके अलावा आफ्ताब आलम लास्ट में विकेट लेस गए हैं, पेसर हैं, इस वेन्यू पे आप लेना चाहो तो ले सकते हो। फर्स्ट इनिंग में इफेक्टिव रहेंगे, सेकंड इनिंग में ड्रॉप कर सकते हो इजीली। इनकी तरफ से यहाँ पर प्लेयरों की डिटेल देख लो। बिलाल शिनवारी ने दोस्तों दो ही मैच खेले, एक मैच में तिरपन जो कि लास्ट मैच में ही इन्होंने मारी है, और एक मैच में जल्दी आउट हो गए थे। ओडीडी खेलें, ओडीआई नहीं खेलें, जीएल में ले सकते हो, स्मॉल लीग में रिस्की है। नूर अली जादरान के देख लेना दोस्तों, ऊपर सॉरी मैंने आपको ऊपर बताया था थोड़ा सा, यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा गलत हो गया, 44 इनका हाई नहीं रहा है, इनका हाईएस्ट है 106 जो कि इन्होंने लास्ट टेस्ट में मारा है, बाकी के दो मैचों में ये फ्लॉप गए थे। इसके अलावा दोस्तों इनका ओडीआई और ODD स्टेट्स देख सकते हो, इंटरनेशनल प्लेयर है नूर अली जादरान। हस्तमुतुल्ला शाहिदी काफ़ी कंसिस्टेंट रहते हैं दोस्तों, इस सीरीज़ में भी छः मैचों में दो सौ पंद्रह तिरयालीस के औसत से और एक विकेट भी निकाल चुके हैं। स्पिन बॉलिंग करते हैं, इस कारण से इनको कुछ ओवर की गेंदबाजी भी दी जाती है दोस्तों। इकराम अली खील को जीएल में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में रिस्की है। नासिर जमाल को जरूर ट्राई कर लेना, काफ़ी अच्छे प्लेयर है और एक ना एक टीम में कैप्टन लायक के प्लेयर है। हालांकि केवल बैटिंग ही करी है लेकिन दोस्तों अच्छे कंसिस्टेंट से करी है, लेकिन और इंपॉर्टेंट रहते हैं ये। समीउल्ला शिनवारी की बात करूँ, लेग ब्रेक बॉलिंग करते हैं, दो विकेट तीन विकेट इस सीरीज में निकाल चुके हैं, रन भी बना चुके हैं, तो अच्छे रहेंगे। जीएल में कैप कर सकते हो, स्मॉल लीग में लेके चल सकते हो। हयातुल्ला को जीएल में ही ट्राई करना, स्मॉल लीग में काफ़ी रिस्की है। अजमतुल्ला उमरजाई का फिर से बता रहा हूँ, ग्रैंड लीग में ज़रूर लेके चलना है और कैप्टन ज़रूर बनाना है, और स्मॉल लीग में भी एक इंपॉर्टेंट पिक रहते हैं। औसत काफ़ी तगड़ा रहा है, 69 पे नोट आउट इनका बेस्ट रहा है, चार विकेट निकाले हैं सीरीज में पाँच मैच खेलते हुए। खरूटे को जरूर ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग में कैप्टन, तीन ही मैच खेले, पाँच विकेट निकाल चुके हैं। Left arm orthodox spin bowling करते हैं, स्पिनरों को मदद है तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। बाकी दोस्तों पेसर्स को आप ग्रैंड लीगों में ले सकते हो, पेसर्स फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा इफेक्टिव रहेंगे, फर्स्ट इनिंग में लेना चाहो ले सकते हो, अदरवाइज दोस्तों पेसर्स इस वेन्यू पे इतने इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको सारे प्लेयरों के स्टेट्स दिखा दिए, प्लेइंग इलेवन वगैरह टीम वगैरह देख लेते हैं अपन क्या बना सकते हैं, और कुछ अलग और डिफरेंशियल प्लेयर आपको बता देता हूँ।
तो आगे बढ़ने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ, ये ऐप बहुत ही शानदार है। इसमें केवल आप एक प्लेयर को लेकर टीम बना सकते हो। अगर आप स्मॉल लीग में हार रहे हो तो एक बार इसको ऐप को ज़रूर आपको ट्राई करना चाहिए। KUBERA ऐप का नाम है। ड्यू मोड यहाँ पर काफ़ी यूनिक रहता है। इसमें पाँच प्लेयर ऑप्शन में दिए हैं, किसी एक प्लेयर को लेकर आप अपनी टीम में बना सकते हो। इसमें कैप्टन वाइस कैप्टन की भी झंझट नहीं रहती है, तो केवल एक प्लेयर आपको प्रिडिक्ट करना है और इसमें आप अच्छा खासा विन कर सकते हो। महीने के लाखों रुपये तक यहाँ पर विन कर सकते हो। मैं भी विन कर रहा हूँ, तो आप लोगों को भी इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ इसको डाउनलोड कर लेना। इसकी लिंक जो है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, तो वहाँ से आप KUBERA ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। अब यहाँ पर आप देख सकते हो पाँच पाँच प्लेयर के सेट ऑन दे रखे हैं, इनमें आपको जो बेस्ट लग रहा है उसको लेके टीम बनाओ और जो प्लेयर के स्टेट्स मैंने आपको बताए उन वो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे इसमें आपका बेस्ट प्लेयर चूज़ करने में दोस्तों। तो डेफिनेटली ट्राई करना है, इस ऐप को डाउनलोड नहीं करिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज़रूर डाउनलोड कर लेना दोस्तों। ड्रीम इलेवन टीम देखने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा हो, लाइक कर सकते हो। अगर आपको वीडियो सच में अच्छा लगा हो तो शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों में, और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिल जाए करे। दोस्तों कई बार क्या होता है, मैं लिंक नहीं पोस्ट करता हूँ टेलीग्राम चैनल पर, तो अगर आपने बेल आइकन प्रेस करा होगा तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, अदरवाइज दोस्तों आपको वीडियो नहीं मिल पाएगा। और अब जो दोस्तों मेरी कोशिश रहेगी कि मैं डोमेस्टिक मैचेस ज़्यादा से ज़्यादा कवर करूँ, आईपीएल को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, उनकी जगह पर डोमेस्टिक मैचेस पर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, तो इसलिए बेल आइकन जरूर प्रेस करना, यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और टेलीग्राम से ज़रूर आप जुड़ जाना दोस्तों फाइनल अपडेट फाइनल टीम के लिए। यहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शन रहेंगे, स्मॉल लीग में बेस्ट रहेंगे मोहम्मद शहजाद, रहमतुल्लाह शाह मस्टेब रहेंगे दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप लेना चाहो नूर अली जादरान काफ़ी अच्छे हैं, लास्ट में शतक भी मार के आ रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों हजरतुल्लाह जज़ाई की इस मैच में बैक होगी तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर इस मैच में रहने वाले हैं। नासिर जमाल अच्छे प्लेयर हैं, इनको भी आप लेके चल सकते हो। बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा इनका नीचे रहता है बस। ऑलराउंडर सेक्शन में अजमतुल्लाह उमरजाई की इस मैच में बैक होगा तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्रूशियल पिक रहने वाले हैं आज के मैच में। इसके अलावा गुलबुद्दीन नाइब इंपॉर्टेंट है, हसमतुल्लाह शाहिदी इंपॉर्टेंट है, सेफ है और टिक के खेलने वाले कंसिस्टेंट प्लेयर है दोस्तों। यहाँ पर शराफुद्दीन अशरफ को लिया है, लेकिन यहाँ पर मैं समुल्ला सिनवारी को ले रहा हूँ क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों का एडवांटेज देते हैं। यहाँ पर आप चाहो तो अस्तमुल्ला शाहिदी को भी ले सकते हो। एक चीज़ ध्यान रखना, मैं अभी जो आपको टीम बता रहा हूँ ये स्मॉल लीग की बता रहा हूँ और इस तरीके से बता रहा हूँ कि आप दूसरे प्लेटफॉर्म पे बना सको टीम। लेकिन अगर ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो आपको ये टीम प्लेयर मतलब आप यहाँ पर पाँच से छः ऑलराउंडर ईजिली ले सकते हो और फिर अपनी टीम में इनको लेके ही टीम क्रिएट करिएगा। यहाँ पर इनको भी ले सकते हो, ये भी डिफरेंशियल पिक रहेंगे और थोड़ा सा बहुत बॉलिंग का भी एडवांटेज देंगे। यहाँ पर जाहिर खान मस्ट पिक रहने वाले हैं, अब्दुल बकी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर एन खरोटे को मैंने अपनी टीम में ट्राई करा है दोस्तों। ये तीनों की तीनों स्पिनर है और अच्छी बॉलिंग करते हैं, विकेट लेके जाते हैं, इसलिए इन तीनों को मैं अपनी टीम में ले रहा हूँ। यहाँ पर पिछले कुछ मैचेस से काई सेमन नहीं खेले, नहीं तो ये हाईएस्ट विकेट टेकर है इनकी टीम के लिए, तो ध्यान रखना अगर खेलेंगे तो ये इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। स्मॉल लीग का प्रीव्यू देख लो, ये मेरी स्मॉल लीग की टीम रहेगी। इस वीडियो में मैंने आपको ग्रैंड लीग के प्लेयर्स ऑलरेडी बता दिए हैं किन किन को आपको ट्राई करना है और कौन कौन से प्लेयरों को रोटेट कर सकते हो आप, ठीक है। बाकी के अपडेट के लिए टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन जरूर कर लेना ताकि फाइनली अपडेट आपको मैं दे सकूं। टेलीग्राम एक ऐसा माध्यम है जहां पर मैं आपको टीम भी दे सकता हूं, साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर और इंपॉर्टेंट न्यूज़ अगर मिलती है तो वो भी आपको बता सकता हूँ। इस मैच के हो सकता है प्लेइंग इलेवन लेट आए तो प्लेइंग इलेवन जैसे ही आएगी वो भी टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगी।